राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आइए आज हम तिसुआ सोमवार की व्रत कथा सुनते हैं। चैत्र मास के चारों सोमवार को तिसुआ सोमवार कहते हैं। इसमें जगदीश भगवान के पट और बैंतों की पूजा की जाती है। ये तिसुआ सोमवार वही करता है जिसने जगदीश भगवान के दर्शन किए हैं। यह पूजा दोपहर के समय की जाती है। पूजा करने वाला घर का प्रमुख व्यक्ति, जगदीश भगवान के दर्शन करके आ जाने वाला व्यक्ति पूजा करने पर व्रत रखता है। पूजा के समय जगदीश भगवान के पट एक पाटे पर पधराए जाते हैं। बैंतों को धोकर उस जल को एक पात्र में रखते हैं। उसी में बैंत खड़े करके दीवार से टिका देते हैं। चंदन, अक्षत, धूप, दीप, नैवेद्य से पट और बैंतों की पूजा की जाती है। पूजा में फूलों की माला, आम्र मंजरी और टेसू के फूलों के साथ जो के बाले चढ़ाए जाते हैं। कच्चे पक्के पकवानों का भोग लगाया जाता है। कथा के बाद रोली चावल चढ़ाकर भोग बनाकर भगवान को भोग लगाते हैं और उस भोग के प्रसाद को सभी व्यक्तियों में बांट दिया जाता है। आइए अब हम चैत्र मास के तिसुआ सोमवार की व्रत कथा सुनते हैं। प्राचीन समय में भाटों का एक परिवार था। वे एक गांव में रहते थे। वे बहुत निर्धन थे। भाट रोज गांव में से भिक्षा मांग कर के लाता, उसी से उनका गुजर बसर चलता था। एक दिन भाटिन ने अपने पति से कहा कि हे स्वामी, आज मैं अपनी बेटी और दामाद को भोजन खाने के लिए बुलाना चाहती हूँ, इसलिए आज भिक्षा में ज़्यादा आटा मांग कर के लाना। तो भाट ने हामी भर दी। उसके बाद भाट गांव में भिक्षा मांगने गया। उस दिन उसे भिक्षा में ज़्यादा आटा मिला। जब भाट भिक्षा लेकर घर आया तो भाटिन ने स्वादिष्ट भोजन बनाकर के तैयार कर दिया। भोजन बनाकर के जब वह रसोई से निकली और हाथ पैर धोकर वापस रसोई में गई तो उसने देखा कि रसोई में सिर्फ दो ही रोटी रखी हुई थी, एक छोटी रोटी और एक बड़ी रोटी। यह देखकर भाटिन को बड़ा आश्चर्य हुआ। उसने अपने पति को बुलाकर के दिखाया कि मैंने अभी अभी स्वादिष्ट भोजन बनाकर के रखा था, थोड़ी देर के लिए रसोई से बाहर हाथ धोने आई, इतनी ही देर में मेरा बनाया हुआ सारा भोजन गायब हो गया। केवल एक बड़ी रोटी और एक छोटी रोटी बची है। अब हम अपने बेटी दामाद को क्या भोजन खिलाएंगे? तो भाट ने अपनी भाटिन से कहा कि छोटी रोटी बेटी को खिला देना और बड़ी रोटी दामाद को खिला देना। आज हम पानी पीकर ही रात गुजार देंगे। थोड़ी देर के बाद भाटिन के बेटी दामाद आए। भाटिन ने बेटी को छोटी रोटी परोस दी और दामाद को बड़ी रोटी जिमा करके विदा कर दिया। दूसरे दिन भाटी ने अपनी पत्नी से कहा कि मैं जगदीश भगवान के दर्शन को जा रहा हूँ।
तुम पीछे से अपना और घर का ध्यान रखना। उसके बाद भाटी जगदीश भगवान के दर्शन के लिए घर से निकल पड़ा। चलते चलते वह एक ऐसे स्थान पर पहुंचा जहां बहुत से लोग पत्तल दोने बना रहे थे। भाटी ने उन लोगों से पूछा कि ये पत्तल दोने कहाँ के लिए बन रहे हैं, तो लोगों ने कहा कि श्री जगदीश भगवान का भंडारा है, वहीं के लिए ये पत्तल दोने बनाए जा रहे हैं। तो भाटी भी वहीं बैठकर पत्तल दोने बनाने लगा। शाम को वह पत्तल दोने बनाने वाले लोगों के साथ राजमहल में चला गया और वहीं भंडारे में भोजन करने बैठ गया। तब एक पत्तल में तो उसने सम भोजन किया और दूसरी पत्तल में भोजन बांधकर एक मटकी में रख दिया। पत्तल दोने बनाने वाली स्त्रियों में से एक स्त्री उसके गांव की थी, जो वापस गांव जा रही थी। भाटी ने उस स्त्री को वही मटकी दे दी और कहा कि यह मटकी मेरी भाटिन को दे देना। तब उस स्त्री ने मटकी को सिर पर रख लिया और गांव की ओर चल दी। चलते चलते आधे रास्ते में ही उस स्त्री को महसूस हुआ कि मटकी का वजन बढ़ रहा है। तो उस स्त्री ने मटकी को सिर से उतारकर हाथ डालकर देखने लगी तो उसका हाथ मटकी में फंस गया। वह स्त्री घबरा गई और जगदीश भगवान से प्रार्थना करने लगी कि हे जगदीश भगवान, भाट की सौगात भाटिन के जाए, हमारा हाथ छूट जाए। ऐसा कहते ही उसका हाथ मटकी से छूट गया। घर आकर उस स्त्री ने अपनी सास को मटकी देते हुए कहा कि इस मटकी को खोलकर मत देखना, यह मटकी भाटिन की है, यह मटकी आप भाटिन को दे देना। ऐसा कहकर बहू अपने कमरे में सोने चली गई, किंतु सास का मन नहीं माना। उसने मटकी का मुंह खोलकर देखा तो उसमें हीरे पन्ने भरे हुए थे। सास ने सोचा कि इस मटकी को तो मैं रख लेती हूँ, दूसरी मटकी में गेहूं भरकर भाटिन को दे दूंगी। ऐसा सोचकर सास ने मटकी में गेहूं भरने के लिए उसने अपनी गेहूं की कोठी का छेद खोला तो उसमें से कीड़े निकलने लगे। यह देखकर सास घबरा गई। सास भी जगदीश भगवान से प्रार्थना करने लगी कि हे जगदीश भगवान, भाट की सौगात भाट के घर जाए, हमारे तो वापस गेहूं हो जाए। ऐसा कहते ही गेहूं की कोठी में वापस गेहूं हो गई। उसके बाद सास ने भाटिन को बुलाकर उसकी मटकी उसे दे दी। भाटिन ने घर आकर मटकी का मुंह खोलकर के देखा तो उसमें हीरे पन्ने भरे हुए थे। यह देखकर भाटी बहुत प्रसन्न हो गई। अब भाटिन उन हीरे पन्नों से खूब दान पुण्य करने लगी। उधर भाट जगदीश भगवान के दर्शन की इच्छा से आगे बढ़ता रहा। रास्ते में उसे एक साधु मिला। साधु ने भाटी से पूछा कि हे पुत्र, इतनी जल्दी जल्दी में तू कहाँ जा रहा है? भाटी ने साधु से कहा कि हे साधु महाराज, मैं जगदीश भगवान के दर्शन करने के लिए पुरी जा रहा हूँ। तो साधु ने कहा कि यदि सचमुच तुझे श्री जगदीश भगवान के दर्शन की इच्छा है तो तू मेरी इस धुनी में धस जा। भाट धुनी में धसने लगा तो साधु ने कहा, नहीं नहीं, तू कुएं में कूद जा। भाट जैसे ही कुएं में कूदने लगा तो साधु ने कहा, नहीं नहीं, तू बड़बूजे की भाड़ में अपना सिर दे दे। भाट जैसे ही बड़बूजे की भाड़ में सिर देने लगा तो साधु ने कहा कि नहीं, तुझे तो सच में ही जगदीश भगवान के दर्शन की लगन लगी है, चल तू मेरे साथ मेरे आश्रम में चल कर रह। इस प्रकार भाट साधु के साथ उसके आश्रम में आ गया। जब वे आश्रम में पहुंचे तो संध्या हो चुकी थी। साधु ने भाट को भोजन की सामग्री देकर कहा कि तू इन सामग्री से तेरे और मेरे लिए भोजन बना ले। भाट ने खिचड़ी चढ़ाकर आटा गूंदा। खिचड़ी का हांडी का पानी जैसे ही बाहर उफनकर गिरने लगा तो भाट को समझ नहीं आई कि मैं क्या करूं। वह सोचने लगा कि खिचड़ी का पानी बेकार ही बह रहा है। यह देखकर वह खिचड़ी का पानी पीने लग गया, जिससे उसका मुंह जल गया। खिचड़ी बनने के बाद भाट ने रोटी और सब्जी बनाकर रख दी और साधु से बोला कि हे साधु महाराज, मैंने रोटी, सब्जी और खिचड़ी बनाकर के रख दी, आइए अब आप भोजन कर लीजिए। साधु ने कहा कि मैं ये भोजन नहीं करूँगा, तूने पहले ही भोजन झूठा कर दिया है। तब भाट ने कहा कि फिर इतने सारे भोजन का मैं क्या करूं? तो साधु ने कहा कि अभी यहाँ से बहुत से राहगीर गुजरेंगे, तो उन्हें यह भोजन बांट देना। थोड़ी देर के बाद जगदीश भगवान के दर्शन करके उधर से बहुत से यात्री गुजरे। भाट उन सबको भोजन बांटने लगा। भाट जितना भोजन बांटता वह भोजन वापस उतना ही हो जाता, भोजन खत्म ही नहीं हो रहा था। यह देखकर भाट को समझते देर नहीं लगी कि यह साधु कोई और नहीं, स्वयं जगदीश भगवान ही है। भाट साधु के चरणों में गिरकर बोला कि हे प्रभु, आपके दर्शन पाकर मैं कृतार्थ हो गया। हे भगवान, अब आप मुझे पुरी में भी दर्शन देना। साधु वेश में जगदीश भगवान बोले कि जहाँ हम हैं वहीं पुरी है, तुम भ्रम मत करो, जो इच्छा है वह वरदान मांगो। भाट ने कहा कि हे ईश्वर, आप तो सर्वज्ञ हैं, आप तो सब कुछ जानते हैं। हे ईश्वर, मैं बहुत गरीब हूँ, पेट भर भोजन तक भी मुझे प्राप्त नहीं होता, कृपया करके आप मेरी दरिद्रता दूर कर दीजिए। साधु रूप में भगवान जगदीश बोले कि हे वत्स, मेरी पुरी के पास ही बैंत का वन है, उसमें से तो पांच बैंत तोड़कर ले जाना, लेकिन लालच मत करना। उसके बाद भाट पुरी के पास वन में गया। वहां उसने पांच से अधिक बैंत तोड़ ली तो उसकी मुश्कें बंध गई। यह देखकर भाट घबरा गया। वह भगवान से क्षमा मांगने लगा। पांच बैंतें रख ली और बाकी की बैंतें उसने वहीं फेंक दी। ऐसा करते ही उसकी मुश्कें खुल गई। तब पांच बैंत लेकर भाट वापस उसी आश्रम में साधु के पास पहुंचा तो साधु ने उसे पीतल की बटलोई दी और कहा कि चैत्र मास के प्रत्येक सोमवार को इन बैंतों की पूजा करना, चौथे सोमवार को मेरे नाम का भंडारा करना, सारे भोजन का व्यंजन इसी बटलोई में हो जाएगा। तू इस बटलोई से जो भी चीज मांगेगा वही चीज बनकर के आ जाएगी। भाट ने कहा कि हे साधु महाराज, मैं तो अनभिज्ञ हूँ, मुझे तो पूजा की विधि भी नहीं मालूम, कृपया करके आप मुझे पूजा की विधि बताइए। तब साधु रूप में भगवान ने भाट को पूजा की विधि बताई। भाट प्रसन्न होकर साधु को प्रणाम करके वापस अपने घर को चल दिया। चलते चलते उसे पानी की प्यास लगी तो वह एक सरोवर में पानी पीने के लिए उतरा तो उसकी अंजलि में एक टेसू का फूल आकर गिरा। टेसू के फूल को देखकर भाट को याद आया कि आज तो चैत्र मास का प्रथम सोमवार है। उसने वहीं बैंतों की पूजा करी। पूजा करने के बाद उसने देखा कि पास ही खेतों में कुछ किसान काम कर रहे हैं। भाट उन किसानों के पास गया और कहने लगा कि क्या तुम मेरी तिसुआ सोमवार की व्रत कथा सुन लोगे? तो किसानों ने भाटी से कहा कि हमारे पास तो बहुत काम पड़ा है, हम हमारे काम को छोड़कर तुम्हारी कथा क्यों सुने? जब तक हम तुम्हारी कथा सुनेंगे हम बहुत सा काम निपटा लेंगे। भाट निराश होकर वहां से आगे को चलने लगा। जैसे ही वह आगे बढ़ा तो उन किसानों के खेतों में अचानक से आग लग गई। यह देखकर सभी किसान घबरा गए। वे भागकर भाट के पास आए और उसके चरण पकड़कर बोले कि हम तुम्हारी tisua somvar ki katha सुनेंगे, लेकिन तुम कथा हमारे खेत पर चलकर ही सुनाना। तो भाट राजी हो गया। भाट किसान के खेत में गया और वहां बैठकर उन्हें tisua somvar ki katha सुनाने लगा। जैसे ही कथा पूरी हुई उनके खेतों में से आग भी बुझ गई। यह देखकर सभी किसानों को महान आश्चर्य हुआ। उसके बाद भाट ने पूजा अर्चना करी। उसके बाद भाट अपने घर की ओर आगे चल दिया। चलते चलते चैत्र मास का दूसरा सोमवार आ गया। उस दिन उसका फिर से सोमवार का व्रत था।
वह सोच में पड़ गया कि मैं अपने तिसुआ सोमवार की कथा किसे सुनाऊं, कि तभी उसे एक गडरिया अपनी भेड़ बकरी चराता हुआ मिला। भाट उस गडरिये के पास गया और कहने लगा कि अरे भाई, आज मेरा तिसुआ सोमवार का व्रत है, क्या तुम मेरी tisua somvar ki katha सुन लोगे? तो गडरिया कहानी सुनने के लिए तैयार नहीं हुआ। भाट निराश होकर आगे की ओर बढ़ने लगा। तभी उस गडरिये के पेट में जोर से दर्द हुआ और भेड़ बकरियों ने भी चारा चरना छोड़ दिया। यह देखकर गडरिया घबरा गया। वह भागकर भाट के पास आया और बोला कि मैं तुम्हारी कथा सुनने को तैयार हूँ। भाट ने बैंतों की पूजा करी और गडरिये को कहानी सुनाई, जिससे गडरिये के पेट का दर्द भी ठीक हो गया और उसकी भेड़ बकरियां भी चारा चरने लग गईं। उसके बाद भाट आगे बढ़ गया। चलते चलते भाट उस गांव में पहुंचा जहां उसकी दोनों बेटियों का ब्याह हुआ था। भाट के दो बेटियां थीं। बड़ी बेटी अमीर घर में ब्याही थी तो छोटी बेटी का ब्याह गरीब घर में हुआ था। भाट सबसे पहले अपनी अमीर बेटी के घर पहुंचा। उस दिन तीसरा सोमवार का व्रत था। उसने बैंतों की पूजा करी और अपनी बेटी से बोला कि बेटी मेरी tisua somvar ki katha सुन ले। बेटी के पास काम धंधा बहुत ज्यादा था तो उसने कहानी सुनने से इनकार कर दिया। यह सुनकर भाट को बहुत दुख हुआ। वह वहां से अपनी छोटी बेटी के घर पहुंचा। उधर पीछे से अमीर बेटी के घर में चोर उसका सारा धन चुरा कर के ले गए। जब भाट अपनी गरीब बेटी के घर पहुंचा तो उसने अपनी बेटी से कहा कि बेटी, आज मेरा चैत्र मास का तीसरा सोमवार का व्रत है, क्या तू मेरी tisua somvar ki kahani सुन लेगी? तो बेटी प्रसन्न होकर बोली कि हाँ पिताजी, मैं जरूर सुन लूंगी। मैं पूजा की सामग्री और जल का लोटा लेकर आती हूँ, आप जब तक पूजा की तैयारी करो। तब भाट ने बैंतों की पूजा करी और अपनी बेटी को tisua somvar ki katha सुनाई। उसके बाद भाट ने बटलोई में बैंत डालकर खटखटाया तो वहां व्यंजनों का ढेर लग गया। बेटी अपने पिता से बोली कि पिताजी, इतने सारे भोजन का हम क्या करेंगे? पिता ने कहा, बेटी पूरे गांव को भोजन जिमा दे। बेटी ने पूरे गांव को भोजन जिमा दिया। तिसुआ सोमवार की व्रत कथा सुनने से बेटी का घर धन धान्य से भर गया। भाट अपनी छोटी बेटी को आशीर्वाद देकर आगे अपने घर की ओर चल दिया। दो दिन में वह अपने घर पहुंच गया। वहां उसने देखा कि वहां खूब बाग बगीचे हो रखे थे, कुएं, तालाब, बावड़ियां खुदी हुई थी, जगह जगह छायादार वृक्ष लगे हुए थे। यह देखकर भाट को बहुत खुशी हुई। जब घर पहुंचा तो भाटिन भी अपने पति से मिलकर बहुत खुश हुई।
उसके बाद चैत्र मास का चौथा सोमवार का दिन आया तो भाट ने पूरे गांव में भोजन का निमंत्रण दिया। भाट नहा धोकर विधि पूर्वक बैंतों की पूजा करके बटलोई को खटखटाया तो उसमें से खूब सारे तरह तरह के व्यंजन बनकर आने लगे। पूरे गांव ने पेट भरकर स्वादिष्ट भोजन खाया। राजा के यहाँ भी ढेर सारा प्रसाद भिजवाया गया। राजा इतनी बढ़िया प्रसादी देखकर और लोगों से भाट की प्रशंसा सुनकर बहुत नाराज हुआ। उसने सैनिक को आदेश दिया कि भाट से बटलोई लेकर आओ। राजा के सैनिक भाट के घर पहुंचे और राजा का आदेश सुनाया। भाट की सैनिकों से लड़ने की कहाँ हिम्मत थी, तो उसने सैनिकों को बटलोई दे दी। राजा बटलोई पाकर बहुत प्रसन्न हुआ। राजा ने कहा कि अब मैं भी इस पूरी नगरी को भोजन कराऊंगा। राजा ने अपने सैनिकों से कहा कि पूरी नगरी को भोजन का न्योता दे दो। पूरी नगरी को भोजन का न्योता दिया गया। उधर राजा ने बटलोई में बैंत डालकर उसको खटखटाया तो उसमें से भोजन बनकर नहीं आया। इधर नगरी की सारी प्रजा राजा के यहाँ भोजन करने पहुंच गई। पूरी प्रजा भूख से व्याकुल हो रही थी। तो राजा को बड़ा क्रोध आया कि यह उस भाट की कारस्तानी है। उसने अपने पुत्र के साथ सैनिकों को भाट को पकड़कर लाने का आदेश दिया। लेकिन भाट पहले ही जानता था कि बटलोई में से भोजन बनकर नहीं आएगा और राजा अपने सिपाही को भेजकर मुझे पकड़कर दंड देगा। तो भाट पहले ही भाग कर वन में छुप गया। तभी भाट को साधु की याद आई। भाट ने सोचा कि अब तो साधु ही उसकी मदद करेंगे। जब वह साधु के पास जा रहा था तो उसे रास्ते में एक नदी मिली। उस नदी ने भाट से कहा कि हे भाई, तुम कहाँ जा रहे हो? भाट ने कहा कि मैं जगदीश भगवान से अपनी समस्या का निवारण पूछने जा रहा हूँ। तो नदी ने भाट से कहा कि अरे भाई, तुम मेरा भी दुख पूछ लेना। मेरी नदी का कोई भी पानी नहीं पीता है। अगर कोई जीव जिनावर या मनुष्य मेरी नदी का पानी पी लेता है तो उसकी मृत्यु हो जाती है। मैंने ऐसा कौन सा पाप कर दिया जो मेरी नदी का पानी जहरीला है? अगर तुम्हें भगवान मिले तो तुम मेरे दुख का निवारण भी पूछ लेना। भाट ने नदी से कहा कि जरूर पूछ लूंगा। आगे जाने पर उसे एक आम का पेड़ मिला।
आम के पेड़ ने भी भाट से पूछा कि अरे भाई, तुम इतनी जल्दी जल्दी में कहाँ जा रहे हो? तो भाट ने कहा कि मैं जगदीश भगवान से अपनी समस्या का निवारण पूछने जा रहा हूँ। तो आम के पेड़ ने कहा कि अरे भाई, मेरे आम के पेड़ में हर साल खूब आम लगते हैं, लेकिन कोई भी मेरे पेड़ के आम नहीं खाता। अगर कोई खा लेता है तो उसे वह आम कड़वा लगता है। मैंने ऐसा कौन सा पाप कर दिया जिसकी मुझे यह सजा मिली है? तो भाट ने आम के पेड़ से कहा कि जरूर पूछ लूंगा। उसके बाद भाट आगे चल दिया। आगे चलने पर उसे एक स्त्री मिली। उसके सिर पर बोझ की गठरी थी। वह उस बोझ से दबी जा रही थी। उस स्त्री ने भी अपने दुख का निवारण भगवान से पूछने के लिए भाट से कहा। भाट ने उस स्त्री को भी हामी भर दी। आगे जाने पर भाट को एक घोड़ा मिला जिसकी पीठ पर बड़ा सा फोड़ा था। उस घोड़े ने भी भाट से अपने दुख का निवारण भगवान से पूछने को कहा। भाट ने घोड़े को भी तसल्ली देते हुए कहा कि मुझे भगवान मिलेंगे तो मैं तुम्हारे दुख का निवारण भी पूछ लूंगा। इस तरह भाट आगे चल दिया। आगे उसे एक गाय मिली। उसका बछड़ा उससे बिछड़ गया था। उस गाय ने भाट से कहा कि अरे भाई, मैंने ऐसा कौन सा बुरा पाप कर दिया या ऐसे कौन से बुरे कर्म किए जिसकी मुझे यह सजा मिली है कि मेरा बछड़ा ही मुझसे बिछड़ गया है। अगर तुम्हें भगवान मिले तो क्या तुम मेरे दुख का निवारण पूछ लोगे? तो भाट ने गाय माता से कहा कि हे गाय माता, अगर मुझे भगवान मिले तो मैं आपके दुख का निवारण भी पूछ लूंगा। इस तरह चलते चलते वह घने जंगल में पहुंच गया। घने जंगल में भाट को एक सर्प मिला जो आधा बामी के अंदर था और आधा बामी के बाहर फंसा हुआ था। उसने भी भाट से कहा कि हे भाई, मैं बड़ा ही बदनसीब हूँ। न तो मैं बिल के अंदर जा सकता हूँ, न ही मैं बिल से बाहर निकल सकता हूँ। मैंने ऐसे क्या बुरे कर्म किए जिसकी मुझे यह सजा मिल रही है। सर्प ने भाट से कहा कि अगर तुम्हें जगदीश भगवान मिले तो तुम मेरे दुख का निवारण भी पूछ लेना। भाट ने सर्प को भी वचन दे दिया। उसके बाद वह आगे गया। आगे जाने पर एक गांव में उसे एक अमीर सेठ मिला जो वह अपने घर के मलबे के ऊपर बैठा रो रहा था। भाट ने अमीर सेठ से उसके रोने का कारण पूछा तो सेठ ने भाट से कहा कि मैं अपने पुत्रों के लिए हवेली बना रहा हूँ, लेकिन जैसे ही मैं छत डलवाता हूँ, छत डलते ही मेरी हवेली भरभरा कर गिर जाती है।
मैंने ऐसे क्या बुरे कर्म कर दिए कि मैं अपने पुत्रों के लिए मकान भी नहीं बना पा रहा। तब अमीर सेठ ने भाट से कहा कि पुत्र, अगर तुम्हें जगदीश भगवान के दर्शन हो जाएं तो तुम मेरे दुख का निवारण भी पूछ लेना। भाट ने अमीर सेठ से कहा कि जरूर पूछ लूंगा। इस तरह भाट चलता चलता पुरी में पहुंच गया। वहां भगवान ने भाट को दर्शन दिए। भाट भगवान जगदीश के चरण पकड़कर रोने लगा और बोला कि हे ईश्वर, आपने मुझे बटलोई दी थी, लेकिन मेरे नगर के राजा ने मुझसे बटलोई छीन ली, साथ ही मेरी बड़ी बेटी के घर में भी चोरी हो गई। तब भगवान ने कहा कि हे पुत्र, तू वापस अपने घर जा, वह राजा खुद तुझे बटलोई देने आएगा और साथ ही अपनी गलती की क्षमा भी मांगेगा, और तू अपनी लड़की को tisua somvar ki katha सुना देना, सब ठीक हो जाएगा। जब भाट वापस अपने घर की ओर जाने लगा तो उसे रास्ते में मिले सभी दुखी जनों की याद आई। तब भाट ने एक एक करके सभी के दुखों का निवारण भगवान से पूछा। तो भगवान ने भाट से कहा कि हे पुत्र, वह नदी पूर्व जन्म में देवरानी जिठानी थी, आपस में खूब लड़ाई झगड़ा करती थी, इसीलिए इस जन्म में वह खारी नदी बनी है। तू उनकी नदी का पानी पी लेना, उसकी नदी का पानी अमृत के समान मीठा हो जाएगा। फिर भाट ने आम के पेड़ के बारे में पूछा। तब भगवान बोले कि वह आम का पेड़ पूर्व जन्म में धनी सेठ था, कभी किसी की मदद नहीं करता था, इसीलिए वह कड़वे आम का पेड़ बना है। हे पुत्र, तू उसके आम के पेड़ में से एक आम तोड़कर खा लेना, उसके पेड़ के सभी आम मिश्री के समान मीठे हो जाएंगे। फिर भाट ने बोझा ढोने वाली स्त्री का पूछा। तब भगवान बोले कि हे पुत्र, वह स्त्री पूर्व जन्म में खुद गर्म रोटी खाती थी और अपनी सास और ननद को बासी ठंडी रोटी खाने को देती थी, इसीलिए उसके सिर पर बोझ है। तो उसकी बोझ की गठरी को हाथ लगा देना, वह बोझ की गठरी अपने आप गायब हो जाएगी। फिर भाट ने घोड़े का पूछा। तब भगवान ने कहा कि वह घोड़ा पूर्व जन्म में रणभूमि में अपने मालिक को मरने के लिए छोड़कर भाग आया था, इसीलिए उसकी पीठ पर फोड़ा है। तो उस घोड़े पर बैठकर सवारी कर लेना, उसका फोड़ा भी ठीक हो जाएगा। फिर भाट ने सर्प का पूछा। तब भगवान ने कहा कि वह सर्प पूर्व जन्म में एक सूदखोर मुनीम था, वह लोगों के पैसे हड़पता था, इसी का उसे दंड मिला है। तो उस सर्प के हाथ लगा देना, वह भी बामी से बाहर आ जाएगा और उसे मुक्ति मिल जाएगी। फिर भाट ने अमीर सेठ का पूछा, जिसकी हवेली बार बार बनती थी, लेकिन छत डालते ही पूरी हवेली टूट जाती थी। तब भगवान ने कहा कि हे पुत्र, वह अमीर सेठ पूर्व जन्म में भी धनी सेठ था।
धन की उसके पास कोई कमी नहीं थी। उसके एक छोटा भाई था जो बड़ा ही गरीब था। उसके गरीब भाई के एक लड़की थी। उसके पास अपनी बेटी का विवाह करने के लिए पैसे नहीं थे। तब वह गरीब भाई ने अपने अमीर भाई से अपनी बेटी के विवाह के लिए पैसे मांगे तो पूर्व जन्म में उस धनी सेठ ने अपने गरीब भाई को उसकी बेटी के विवाह के लिए पैसे नहीं दिए थे। वह उसी का दंड इस जन्म में भोग रहा है। पुत्र, तुम अमीर सेठ से कहना कि वह किसी गरीब ब्राह्मण की लड़की का विवाह करवा दे और खूब दान दहेज दे तो वह इस दोष से छूट जाएगा। उसके बाद भाट ने गाय के बारे में पूछा। तब भगवान ने कहा कि पुत्र, यह गाय पूर्व जन्म में एक सेठानी थी। यह अपने बेटा, बहू और पोते से खूब लड़ाई करती थी। इसने अपनी बहू से उसके पुत्र को अलग कर दिया था। यह उसी का दंड भोग रही है। पुत्र, तू उस गाय की पूंछ के हाथ लगा देना, उसी क्षण उस गाय का बिछड़ा हुआ बछड़ा उसे मिल जाएगा। तब भाट भगवान को प्रणाम करके अपने घर की ओर चल दिया। तब उस भाट ने सभी दुखी लोगों की समस्या का निवारण किया। सबके दुखों का निवारण करके वह अपने घर की ओर चल दिया। उसी रात भगवान जगदीश ने राजा को स्वप्न में दर्शन देकर कहा कि हे राजा, तू उस भाट की बटलोई उसे वापस कर दे। वह भाट मेरा परम भक्त है। वह तिसवा सोमवार का व्रत करता है और मेरी पूजा करता है। उसके व्रत और पूजन से खुश होकर मैंने ही उसे वह बटलोई दी थी। अगर तूने उसे उसकी बटलोई वापस नहीं करी तो मैं तेरा सारा वैभव धन सब नष्ट कर दूंगा। सुबह उठते ही राजा को अपने स्वप्न वाली बात याद आई। राजा ने अपने स्वप्न वाली बात सभी मंत्रियों और रानी को बताई। तब राजा के मंत्री राजा से बोले कि हे महाराज, उस भाट के ऊपर तो भगवान जगदीश की असीम अनुकंपा है। आप वह बटलोई वापस उस भाट को दे दीजिए। राजा ने उसी समय सिपाही भेजकर भाट को महल में बुलवाया। तब तक भाट भी अपने घर पहुंच चुका था। राजा ने भाट को उसकी बटलोई वापस कर दी, साथ ही उसे खूब सारा धन भी दिया। भाट अपनी बटलोई और धन पाकर बहुत खुश हुआ। घर आकर भाट ने अपनी दोनों बेटियों, जवाइयों को और पूरे गांव को भोजन के लिए बुलाया। जब भाट के बेटी जवाई घर आ गए तो भाट ने जगदीश भगवान की पूजा करी, तिसवा सोमवार की कथा सुनाई और बटलोई में बैंत खटखटाकर उसमें से खूब सारे स्वादिष्ट व्यंजन बनकर आने लगे। भाट ने पूरे गांव को भोजन खिलाया। सबको स्वादिष्ट भोजन कराने के बाद भाट ने अपने बेटी जवाई को खूब सारा धन देकर विदा कर दिया। इस तरह भाट के द्वारा जगदीश भगवान के दर्शन करने और तिसुआ सोमवार का व्रत और पूजा करने से वे सभी धनवान और सुखी हो गए। इसलिए कहा जाता है कि उस भाट के द्वारा जगदीश भगवान की यात्रा करने से तिसुआ सोमवार का व्रत शुरू हुआ, जो कि हर साल चैत्र मास के सोमवार के दिन किए जाते हैं। चैत्र मास के सोमवार के दिन टेसू के फूल से जगदीश भगवान का पूजा करने से इसका नाम तिसुआ सोमवार पड़ा। जय हो जगदीश भगवान की जय।
सभी व्रत के साथ में गाय माता की कहानी जरूर सुननी चाहिए, इससे व्रत का पूरा फल मिलता है। आइए अब हम गाय माता की कहानी सुनते हैं। एक बार एक साहूकारनी थी, वह गो भक्त थी। जब वह छोटी थी तभी से उसने अपनी माँ, पिता व दादी को गाय की सेवा करते देखा था। तभी से उसने सीखा कि पहली रोटी गाय को देनी चाहिए। जब भी गाय को रोटी खिलानी होती थी तो उसकी माँ और दादी ग्यारसी ग्यारसी कहते तो ग्यारसी समझ जाती थी कि गाय को रोटी खिलानी है। ग्यारसी दौड़कर अपनी माँ और दादी से रोटी व पानी का लोटा लेती और गाय को रोटी खिलाती और पानी का लोटा गाय के खूंटे पर डाल देती थी। विवाह के बाद जब ग्यारसी ससुराल में आई तो उसकी गोभक्ति देखकर उसके सास ससुर व पति भी बहुत खुश हुए। जब ग्यारसी यानी कि साहूकारनी, फिर उसके बाद ग्यारसी साहूकारनी के कहने पर उसके सास ससुर ने एक गाय पाल ली। साहूकारनी रोज सुबह तड़के उठकर गाय के स्थान की सफाई करती, उसके ठाणे की सफाई करती, चारा डालती, गोबर पोठे उठाकर उपले बनाती, गाय के खूंटे की सफाई करती, दूध निकालती और जब खाना बनाती तो पहली रोटी गाय को देती थी। ससुराल में सभी ग्यारसी से बहुत खुश थे। गाय माता के आशीर्वाद से उसे एक पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। इस तरह हमेशा उनके एक या दो गायें हमेशा रहती थी। समय बीता, साहूकारनी के सास ससुर देवलोक गमन को प्राप्त हो गए। फिर बेटे का विवाह हुआ और दो पोते पोती भी हुए। उसके तीन चार साल बाद साहूकार भी चल बसा। साहूकारनी के हाथ पांव जब तक चलते रहे तब तक तो वही गाय का सारा काम करती रही, लेकिन बुढ़ापा आ गया, हाथ पांव ने जवाब दे दिए, उसके हाथ धूजने लगते थे।
अब उसके हाथ पांवों में वह जान नहीं रही। हाथों में कोई भी चीज़ वह पकड़ती तो वह धूजने लगते थे। चेहरे पर झुर्रियाँ और बालों में सफ़ेदी आ चुकी थी। शरीर में आंत और मुंह में दांत ना रहे। तब एक दिन साहूकारनी अपनी बहू से बोली कि बहू, अब तुम्हें ही रसोई व घर के काम के साथ गाय का भी ध्यान रखना है। गाय को समय समय पर चारा पानी देना है, साफ सफाई करना है। गाय को कभी धूप तो कभी छाया में बांधना पड़ता है। बहू, पहली रोटी गाय को जरूर देना। बहू ने कहा, माताजी मैं सब कर लूँगी, आप चिंता न करें। लेकिन बहू रोटी बनाते ही बच्चों और पति को खिला देती। उसके बाद बच्चों का और पति का टिफिन बनाकर दे देती, लेकिन वह गाय को रोटी देना भूल जाती थी और गाय को चारा पानी भी समय पर नहीं देती थी। बेचारी साहूकारनी बिस्तर पर पड़ी पड़ी दुखी व उदास होती रहती थी। ना तो वह खुद काम कर सकती थी और ना ही बार बार बहू को कुछ कह सकती थी। बस गाय माता से मन ही मन माफी मांगती रहती थी। समय बीतता गया। एक बार की बात है, सावन का महीना था। बारिश की छड़ी लग गई। खूब जोरदार बरसात हुई। लगातार 24 घंटों तक पानी बरसता रहा। गांव की गलियां, सड़कें सभी जगह घुटनों तक पानी भर गया। नगर गांव के सभी लोग जान बचाने के लिए ऊंची जगह पर जाने लगे। तब नगर के राजा ने ढिंडोरा पिटवाया कि सभी अपने अपने जानवरों को व कीमती सामान को लेकर ऊंची पहाड़ी पर पहुंच जाएं, क्योंकि बरसात का पानी लगातार बरस रहा है, सबको अपनी जान बचानी है। तब साहूकारनी के बेटा बहू ने भी गाय की रस्सी खोल दी ताकि वो सुरक्षित जगह जा सके और कीमती सामान और बच्चों को लेकर माँ से बोले कि माँ, सारा गांव जा चुका है, हमें भी जान बचाने के लिए पहाड़ी पर पहुंचना है, आप भी चलिए। लेकिन साहूकारनी बोली, बेटा तुम लोग जाओ, मेरी इतनी ही उम्र थी, अगर बच गई तो तुम्हारा नसीब और मर गई तो तुम समझना मेरा अंत समय आ गया। बेटे ने अपनी माँ को बहुत समझाया, लेकिन साहूकारनी नहीं मानी। तब बेटा बहू अपने दोनों बच्चों को लेकर चले गए, लेकिन गाय नहीं गई। गाय माता साहूकारनी की खाट के पास आकर खड़ी हो गई। पूरा गांव, खेत खलियान, यहाँ तक कि राजा का महल सब डूब गए, लेकिन साहूकारनी का मकान नहीं डूबा। पानी खूब बरस रहा था, साहूकारनी का मकान गीला जरूर हुआ, लेकिन डूबा नहीं। साहूकारनी ने गाय की पूंछ पकड़ ली। इस तरह तीन दिन बाद बरसात रुकी, पानी उतरा। तब सभी गांव वाले व राजा पहाड़ी से नीचे उतरे तो सबने देखा कि सभी के घर करीब करीब डूब चुके थे, लेकिन साहूकारनी का मकान सूखा पड़ा था। जब राजा के पास यह खबर पहुंची तो राजा व गांव वाले भी साहूकारनी के बेटा बहू के साथ उनके घर पहुंचे। तब सभी को बड़ा आश्चर्य हुआ। साहूकारनी गाय की पूंछ पकड़कर बैठी थी। तब राजा ने साहूकारनी से पूछा कि अरे बुढ़िया माई, बरसात में सारा गांव, खेत खलियान, यहाँ तक कि मेरा महल भी डूब गया, लेकिन तेरा घर कैसे बचा? तब साहूकारनी बोली कि राजा जी, मुझे और मेरे घर को तो गाय माता ने बचाया है। मैंने पूरी उम्र गाय की सेवा करी है, पहली रोटी गाय को खिलाई, यह उसी का फल है। तब बुढ़िया के बेटा बहू अपनी माँ के चरणों में गिरकर माफी मांगने लगे। बुढ़िया ने राजा से कहा कि राजा जी, सभी दान धर्मों और व्रत का फल मरने के बाद मिलता है, लेकिन गाय की सेवा का फल मरने के बाद तो मिलता ही है, लेकिन जीते जी भी गाय की सेवा का फल मिलता है। उसी दिन नगर के राजा ने पूरी नगरी में यह ऐलान करवा दिया कि सभी को पहली रोटी गाय को देनी है, वह गाय माता की सेवा करनी है। जय हो गाय माता की। हे गाय माता, जैसे आपने बुढ़िया माई की रक्षा करी वैसे सबकी करना, कहने वाले की, सुनने वाले की और हुकारा भरने वाले की।
गणेश जी की कहानी। एक गांव में एक अंधी विधवा बुढ़िया माई अपने बेटा बहू के साथ रहती थी। उसका बेटा दिहाड़ी मजदूरी करता था। वह दो समय जितना ही भोजन का प्रबंध कर पाता था। वे बहुत गरीबी में जीवन जी रहे थे। अंधी बुढ़िया माई गणेश भगवान की परम भक्त थी। वह रोज नहा धोकर गणेश जी की पूजा पाठ किया करती थी। तब एक दिन गणेश भगवान बुढ़िया माई की पूजा और सेवा से प्रसन्न हो गए और उसे एक रात्रि में स्वप्न में दर्शन देकर बोले कि हे बुढ़िया माई, मैं तेरी पूजा पाठ से प्रसन्न हुआ, मैं तुझे एक वरदान देना चाहता हूँ, तू मांग, तुझे क्या चाहिए। तब स्वप्न में ही बुढ़िया माई बोली कि हे गणेश जी भगवान, मुझे मांगना नहीं आता, तो गणेश भगवान बोले कि बुढ़िया माई, तू अपने बेटा बहू से पूछ ले, मैं कल दोबारा इसी समय आऊँगा। ऐसा कहकर गणेश भगवान अंतर्ध्यान हो गए। सुबह जब बुढ़िया माई सोकर उठी तो उसे अपने स्वप्न वाली बात याद आई। तब उसने अपने बेटा बहू को गणेश जी वाली बात बताई। तो बेटा अपनी माँ से बोला कि माँ, तू तो धन मांग ले ताकि हमारी गरीबी दूर हो जाए। तो बहू बोली कि सासू माँ, आप तो पोता मांग लो ताकि मेरी भी गोद भर जाए और आपको भी पोते का मुंह देखने को मिल जाए। तब बुढ़िया माई सोचने लगी कि बेटा बहू तो दोनों अपने अपने मतलब की बात कर रहे हैं। बुढ़िया माई शाम के समय घर के चबूतरे पर हमेशा की तरह आकर बैठ गई। उस समय वह बहुत उदास थी कि तभी उसकी पड़ोसन आई और पूछने लगी कि अरे बहन, आज तो उदास क्यों दिखाई दे रही है? तो बुढ़िया ने उसे भी पूरी बात बताई। तो पड़ोसन बोली कि अरे बहन, मेरी मान, तू तो अपने खुद के लिए आंखें मांग ले ताकि तेरी बाकी की जिंदगी आराम से कट जाए। बेटा बहू तो खुद के मतलब की चीज मांग रहे हैं। ऐसा कहकर पड़ोसन अपने घर चली गई। उसके बाद बुढ़िया माई घर आकर सोचने लगी कि ऐसी क्या चीज मांगूं कि जिससे बेटा बहू भी राजी हो जाए और मुझे भी आंखें मिल जाए। उसके बाद बुढ़िया माई रात्रि में भोजन खाकर सो गई। अर्धरात्रि में फिर से गणेश जी भगवान बुढ़िया के स्वप्न में आए और पूछने लगे कि अरे बुढ़िया माई, सो रही है या जाग रही है? बुढ़िया मांग, तुझे क्या चाहिए? तो बुढ़िया माई बोली कि हे गणेश जी भगवान, मैं सोने के कटोरे में पोते को दूध पीता हुआ देखना चाहती हूँ। तो गणेश भगवान मुस्कुराते हुए बोले कि अरे बुढ़िया, तू तो कह रही थी तुझे मांगना नहीं आता, लेकिन तूने तो एक ही वरदान में अपने लिए, अपनी बहू और बेटे सबके लिए मांग लिया। बुढ़िया माई, मैंने तुझे सब दिया। और तथास्तु का वरदान देकर गणेश भगवान अंतर्ध्यान हो गए। सुबह जब बुढ़िया माई सोकर उठी तो उसके आंखों की ज्योति आ चुकी थी। घर में अन्न धन के भंडार भरे पड़े थे। उसके दो कमरों के टूटे फूटे घर की जगह सुंदर नौखंडी मकान खड़ा था। तीन महीने के बाद बहू को गर्भ ठहर गया। नवे महीने में उसे सुंदर पुत्र पैदा हुआ। तब बुढ़िया माई ने अपने पोते को सोने के झूले में झूला झूलते हुए देखा, सोने के कटोरे में दूध पीते हुए देखा। हे गणेश जी भगवान, जैसा सुख आपने बुढ़िया माई को दिया वैसा सबको देना, कहानी कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। घड़ती हो तो पुरी हो, पुरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे।
इस तरह आज हमने चैत्र मास के तिसवा सोमवार की व्रत कथा सुनी। आशा करती हूँ इस कथा को सुनने का आपको संपूर्ण फल प्राप्त होगा। अगर आपको यह कथा अच्छी लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरा आगे आने वाला वीडियो सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।